नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। कांग्रेस पार्टी को एक के बाद एक बड़े झटके लग रहे हैं। देश के कई राज्यों में चुनाव हैं जहां पर पार्टी के नेता लगातार पार्टी छोड़ रहे हैं और अब बड़ी खबर यह है कि कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता sushil kumar shinde ने राजनीति से संन्यास की घोषणा कर दी है और जाहिर तौर पर यह भी कांग्रेस पार्टी के लिए ये एक बहुत बड़ा झटका है, चूंकि sushil kumar shinde Congress party के वरिष्ठ नेता माने जाते रहे हैं और साथ ही वो महाराष्ट्र के पूर्व सीएम भी रहे हैं। तो ऐसे में जाहिर तौर पर sushil kumar shinde का पार्टी से और साथ ही राजनीति से संन्यास ले लेना ये कांग्रेस पार्टी के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है। साथ ही उन्होंने ये भी घोषणा की है कि वो अपनी बेटी परिणीति शिंदे को अपना उत्तराधिकारी घोषित कर रहे हैं, यानी जो सियासत की विरासत है वो शिंदे ने अब अपनी बेटी को सौंप दी है। लेकिन जिस तरीके से कांग्रेस पार्टी की मुश्किलें बढ़ रही हैं, मध्य प्रदेश से लेकर Rajasthan और छत्तीसगढ़ तक जब कांग्रेस पार्टी के नेता पार्टी छोड़ रहे हैं, तो इन सब के बीच इस बड़ी खबर को लेकर BJP ने कांग्रेस पार्टी पर हमला बोला है और BJP के नेता तजिंदर पाल सिंह बग्गा की ओर से बाकायदा एक पोस्ट किया गया है जिसमें बग्गा ने ये लिखा है कि 2024 तक पूरी कांग्रेस जो है वो संन्यास ले लेगी। ये बड़ा हमला कांग्रेस पार्टी पर तजिंदर पाल सिंह बग्गा की ओर से बोला गया है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी जिस तरह की सियासत कर रही है, जिस तरीके से Rajasthan में हमने तस्वीर देखी कि टिकट बंटवारे को लेकर वहां पर कांग्रेस पार्टी के नेता काफी ज्यादा नाराज है, जो कि अपनी ही पार्टी के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। कई नेता की नाराजगी इस कदर बढ़ चुकी है कि वो पार्टी छोड़ चुके हैं। कई बड़े चेहरे हैं जिन्होंने बड़ा झटका कांग्रेस पार्टी को दिया है। बात मध्य प्रदेश की की जाए तो वहां पर समाजवादी पार्टी और कांग्रेस पार्टी आपस में भिड़ रही है, जिसका खामियाजा कांग्रेस पार्टी को भुगतना पड़ सकता है। छत्तीसगढ़ में भी कांग्रेस पार्टी दो धड़ों में बटी हुई है। तो कुल मिलाकर चुनावी राज्यों में कांग्रेस पार्टी के लिए मुश्किलें लगातार बढ़ रही हैं और इन सब के बीच ये बड़ी खबर कि कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता sushil kumar shinde ने राजनीति से संन्यास की घोषणा कर दी है। जाहिर तौर पर ये दोहरा झटका कांग्रेस पार्टी के लिए है, क्योंकि अभी फिलहाल हालात जो है कांग्रेस पार्टी के लिए वो ज्यादा मजबूत या ज्यादा सही नहीं है। तो ऐसे में जाहिर तौर पर जो पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं वो पार्टी को राह दिखा सकते हैं। लेकिन इन सब के बीच sushil kumar shinde ने सक्रिय राजनीति से संन्यास की घोषणा कर दी है। अपने संन्यास के ऐलान के साथ ही उन्होंने अपनी बेटी परिणीति शिंदे के सोलापुर सीट से चुनाव लड़ने की इच्छा भी जाहिर की है और इस ऐलान के बाद अब sushil kumar shinde ने कई मीडिया चैनल से बातचीत की है और कहा है कि मैंने सक्रिय राजनीति से संन्यास लेने का फैसला किया है, लेकिन जब भी जरूरत होगी मैं पार्टी के लिए उपलब्ध रहूंगा, ये उन्होंने कहा है। उन्होंने ये भी कहा कि ये फैसला उन्होंने दो साल पहले ही ले लिया था, लेकिन इसमें कुछ भी नया नहीं है। मैंने रिटायरमेंट ले लिया है, जब भी पार्टी को मेरी जरूरत होगी मैं उपलब्ध रहूंगा। उन्होंने बेटी के चुनाव लड़ने की इच्छा भी जाहिर की है और कहा है कि मैं चाहता हूं कि मेरी बेटी सोलापुर से चुनाव लड़े, ये मेरी इच्छा है। मैंने इसे अपनी पार्टी को बता दिया है कि अब मेरी बेटी जो है वो चुनाव लड़े। आखिरी फैसला मैंने आलाकमान पर छोड़ दिया है, ये भी उन्होंने जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि आखिर में ये all India Congress committee Delhi में पार्टी आलाकमान को तय करना है कि कौन चुनाव लड़ेगा, क्योंकि हर कोई किसी खास सीट से चुनाव लड़ने की इच्छा जाहिर करता है। तो sushil kumar shinde ने भी अपनी इच्छा जाहिर कर दी है। तो जैसा कि मैंने बताया कि महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं sushil kumar shinde, आंध्र प्रदेश के राज्यपाल रह चुके हैं। शिंदे सोलापुर लोकसभा सीट से तीन बार सांसद रहे। जनवरी 2003 और नवंबर 2004 के दौरान थोड़े समय के लिए महाराष्ट्र के वो मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। इस पद को छोड़ते ही उन्हें आंध्र प्रदेश का राज्यपाल जो था वो नियुक्त किया गया और वो 2006 तक इस पद पर रहे। इसके बाद उन्हें केंद्रीय मंत्रिमंडल में भी शामिल किया गया था। तो ये अहम पद जो है वो sushil kumar shinde ने संभाले हैं। गृह मंत्री शिंदे मनमोहन सरकार में देश के ऊर्जा मंत्री थे और मुंबई हमले छब्बीस ग्यारह के बाद तत्कालीन गृह मंत्री पी चिदम्बरम के वित्त मंत्रालय में वापस जाने के बाद 2012 में उन्हें गृह मंत्रालय सौंपा गया था। तीन बार विधायक रह चुकी प्रणीति शिंदे को अब वो सांसद बनाना चाहते हैं और यही वजह है कि अब सोलापुर सिटी सेंट्रल विधानसभा सीट से वो विधायक रह चुकी हैं। इच्छा जाहिर की गई है sushil kumar shinde की ओर से कि बेटी अब चुनाव लड़े। महाराष्ट्र में कह सकते हैं कि जो सियासत की विरासत है वो कहीं ना कहीं बेटी को सौंपने की तैयारी जो है वो शिंदे ने कर ली है और इस वजह से ही उन्होंने ये इच्छा जाहिर की है। लेकिन इन सब के बीच ये कांग्रेस पार्टी के लिए जाहिर तौर पर एक बड़ा झटका माना जा रहा है, क्योंकि सक्रिय तौर पर वो कांग्रेस पार्टी के साथ अब नहीं रहेंगे। उन्होंने राजनीति से संन्यास ले लिया है। कांग्रेस पार्टी लगातार देश में जिस तरीके से कहीं ना कहीं कमजोर हुई है बीते कुछ सालों में 2014 के बाद, और पार्टी अभी भी संभलने की कोशिश कर रही है, लेकिन जिस तरीके से पार्टी के वरिष्ठ नेता साथ छोड़ रहे हैं, जिस तरीके से कांग्रेस आलाकमान से कई बड़े नेता नाराज हैं और पार्टी छोड़ रहे हैं, हर एक चुनाव से पहले कुछ चेहरे ऐसे नजर आते हैं जो कांग्रेस पार्टी को बड़ा झटका देते हैं और कहीं ना कहीं अभी पांच राज्यों में चुनाव हैं, उसके बाद 2024 में लोकसभा चुनाव है, लेकिन उससे पहले ही sushil kumar shinde ने ये इस्तीफा दिया है, संन्यास का ऐलान किया है। तो जाहिर तौर पर BJP ने इसे कांग्रेस पार्टी पर हमला बोला है और तंज कसा है और ये कहा है कि दरअसल जो कांग्रेस पार्टी है पूरी, वो 2014 से पहले ही संन्यास ले लेगी। ये बयान BJP की ओर से दिया जा रहा है क्योंकि लगातार सियासी बयानबाजी का दौर जारी है, सियासी हमलों का दौर जारी है। BJP कांग्रेस के बीच तमाम राज्यों में जो है लगातार चुनावी मुकाबला देखने को मिल रहा है। चाहे बात मध्य प्रदेश की की जाए, छत्तीसगढ़ की की जाए, Rajasthan की की जाए, तेलंगाना की की जाए, तमाम राज्यों में इस तरह की तस्वीरें जो हैं वो देखने को मिल रही हैं। तो कहीं ना कहीं इन सब के बीच जो ये बड़ी खबर सामने आई है, ये कांग्रेस पार्टी के लिए बड़ा झटका है। और देखना ये भी होगा कि क्या sushil kumar shinde ने जो इच्छा जाहिर की है कि उनकी बेटी को जो है सोलापुर सीट से चुनाव लड़ने का मौका दिया जाए, लोकसभा चुनाव, तो क्या उनकी इच्छा ये कांग्रेस पार्टी पूरी करेगी, ये भी देखने वाली बात होगी। लेकिन फिलहाल ये तस्वीर लगातार देखने को मिल रही है कि इस चुनावी मौसम में और जाहिर तौर पर 2024 का इंतजार भी sushil kumar shinde नहीं उन्होंने किया और उससे पहले ही उन्होंने संन्यास की घोषणा कर दी है। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि मैं अब राजनीति से संन्यास ले रहा हूं। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले को लेकर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।